मैं आज किन शब्दों में अपना आभार प्रकट करूं कि आज आपने मुझे दो मिनट का अपनी बात रखने का समय दिया। मैं जैसा कि इस सदन में सभी सदस्यों को पता है कि मैं समाजवादी नेता मोहन सिंह की मैं बेटी हूँ। मेरे पिता के नहीं रहने के बाद आदरणीय नेताजी ने मुझको राज्यसभा दिया। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी और मैं ये कहना चाहती हूँ कि देश में अकेले नेता हैं हमारे पार्टी के मुखिया, जो कि अपने साथियों के नहीं रहने के बाद भी उनके परिवार का, उनके बच्चों का और अपने कार्यकर्ताओं का बोझ भी अपने कंधों पर उठा लेते हैं। मैं जब इस सदन में शपथ लेकर के आई तो मैं अपने पार्टी के नेता आदरणीय प्रोफेसर साहब के पास गई और आपने एक गार्जियन की तरह मुझको इस सदन में कैसे शपथ लेना है, शपथ लेने के बाद कैसे टेबल से आकर के यहाँ आना है, ये सब आपने सिखाया और तब से अब तक एक गार्जियन की तरह ही आपका स्नेह मिला। हमारे पार्टी के नेता आदरणीय नरेश जी और हमारे पार्टी के सभी सदस्यों का बहुत ही स्नेह और आशीर्वाद मिला। मैं आज अपने आदरणीय माननीय जया बच्चन जी के लिए यही कहना चाहती हूँ कि मेरी टेबल वहाँ थी और आपने मुझे अपने पास बैठाया और हमेशा एक बड़े की तरह स्नेह और आशीर्वाद दिया और सिखाया। इस सदन के पक्ष हो विपक्ष हो सभी सदस्यों ने बहुत ही स्नेह और आशीर्वाद मुझको दिया और मुझे इस बात की बहुत खुशी हुई कि इस सदन के सभी सदस्यों को जब ये बात पता लगी कि मैं उनके साथी की बेटी हूँ तो मेरे पिता के मन में बड़ा ही, आप सभी के मन में आदर और स्नेह रहा। सभापति जी, मैं आप अपना आभार प्रकट आपसे भी करना चाहती हूँ कि जब मैंने एक किताब अपने पिता का निकाला, इसलिए याद आते हैं, तो मैं आपके पास गई और आपने जो संदेश दिया, उस संदेश को पढ़ने के बाद मुझे यह एहसास हुआ कि कितना स्नेह आप मेरे पिता से करते हैं। मैं आज अपने उपसभापति जी का भी आभार प्रकट करती हूँ कि प्राइवेट मेंबर बिल के दिन, जिस दिन मैंने पूर्वांचल के रेल लाइन जोड़ने के लिए अपना स्पीच दिया, तो आपने बहुत अच्छा बोला, बहुत अच्छा बोला, ये कह करके मेरे मनोबल को बढ़ाया। इससे हम सब नए मेंबर्स का मनोबल बढ़ता है, इसलिए मैं अपना आभार प्रकट करती हूँ। ये बात सही है कि मेरे पिता ने पूरा जीवन मेहनत और ईमानदारी और पूरी पारदर्शिता के साथ देश और समाज की सेवा करते रहे। बहुत बार इस सदन में आदरणीय के सी त्यागी जी इमरजेंसी की बात करते रहे, लेकिन आज मैं कहना चाहती हूँ कि इमरजेंसी का वर्णन शायद मैं करूँ तो आप लोग सुन नहीं पाएंगे। मैं अपने पिता के नहीं रहने के बाद सक्रिय राजनीति में आई और जब मैं सक्रिय राजनीति में आई और राजनीति को सही रूप से मैंने देखा और समझा तो मुझे राजनीति की सही परिभाषा जो समझ में आई वो सेवा है। जब तक मेरे मन में सेवा का भाव नहीं होगा, जब तक मेरे मन में करुणा की भावना नहीं होगी और जब तक मुझे आम आदमी की समस्याओं को जब तक हम अच्छी तरह से समझेंगे नहीं, तब तक हम अपने काम के प्रति न्याय नहीं करते।
Thank you,
मैं सभापति जी, मैं कहना चाहती हूँ कि मेरा ढाई साल का कार्यकाल था, मैं एक भी दिन अनुपस्थित नहीं रही। एक दिन सिर्फ मैं जब अपने क्षेत्र में गई तो वहाँ हमारे प्रत्याशी का चुनाव था, मुझे वोट डालने जाना था और वो मेरी जिम्मेदारी थी, इसलिए मैं सिर्फ इस सदन में एक दिन एब्सेंट रही हूँ। लेकिन मुझे बड़ा दुख हुआ। मैं अपना अनुभव आपको बताना चाहती हूँ कि जब भी मैं आती थी तो जिस भी परिस्थिति में हो ये सदन चलता नहीं था। मेरे पिता को जब भी सांसद पुरस्कार मिला तो उन्होंने ये ज़रूर कहा कि ये जीरो our और क्वेश्चन our ज़रूर चलना चाहिए। हम लोग नए मेंबर बड़ी तैयारी से आते थे और जब हम लोग का क्वेश्चन our zero hour में कुछ नहीं लगता था तो बहुत मायूस होके जाते थे।
thank you,
एक मिनट सभापति जी, मुझे दो मिनट और समय दे दीजिए, क्योंकि नहीं ये तो ये देखिए ऐसा है, जब मैं आई तो मैंने देखा कि प्राइवेट मेंबर बिल था और हमारे सदन के सदस्य यही कहते रहे कि ढाई बजे से प्राइवेट मेंबर शुरू होगा, जल्दी करो, और ये करते करते चार बज गया बज गया और सदन स्थगित हो गया। मेरे समय मैंने देखा कि पूरे बीस दिन सदन नहीं चला और किशोर न्याय बिल पास हुआ चार घंटे में। बड़ी समस्याएं हैं सभापति जी बच्चों की, सभी ने निर्भया की बात की, लेकिन मुझे ये लगा कि किसी ने ये नहीं कहा कि उस बच्चे ने अपराध कैसे किया, उस बच्चे ने अपराध नशे में किया था। इसलिए मैं कहना चाहती हूँ कि डिबेट भी होना चाहिए।
thank you.
आज मैं आपसे अनुरोध करके दो प्रस्ताव अपना रख करके जाना चाहती हूँ और ये मैं जिम्मेदारी आपको देना चाहती हूँ कि पूर्वांचल में मस्तिष्क ज्वर एक बड़ी समस्या है। जब मैं शपथ लेकर के पूर्वांचल में गई तो हमारे सभी पत्रकार साथियों ने मुझसे कहा कि आप पूर्वांचल के लिए क्या करना चाहती हैं। मैं मेडिकल कॉलेज गोरखपुर गई और जो मैंने दृश्य देखा, मैं इस सदन को बताना चाहती हूँ कि मैं देखी कि वहाँ तीन साल का बच्चा और वो ख़त्म हो गया था।
अब आप समाप्त करें,
डॉक्टर उसको नहीं नहीं उप सभापति जी आज दो मिनट नहीं ठीक
आपको जाना है, आपका जहाज छूट जाएगा।
मैं देखी कि दो तीन साल का बच्चा, डॉक्टर उसको पंप कर रहे थे। जब मैं बाहर निकली तो उसकी माँ जोर जोर से रो रही थी और ये कह रही थी कि मेरे बच्चे को बचा लीजिए। तो एक दो प्रस्ताव मैं अपना रख के जाती हूँ कि गोरखपुर मेडिकल कॉलेज को एक सौ पचास करोड़ रुपए सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के लिए देने के लिए मैं चाहती हूँ कि स्वीकृति मिले। दूसरी बात, जो मैं गोरखपुर यूनिवर्सिटी है उसको केंद्रीय विश्वविद्यालय के दर्जा देने के लिए मैं मांग करती हूँ। और एक खाद का कारखाना है गोरखपुर में, यदि माननीय सभापति जी मैं आपसे बहुत अनुरोध करती हूँ कि यदि ये कारखाना चल जाएगा तो शायद पूर्वांचल का विकास में थोड़ी बहुत भूमिका जरूर हो जाएगी। मैं इस सदन के सभी सदस्यों को बहुत ही आदरपूर्वक, बहुत ही सम्मानपूर्वक प्रणाम करती हूँ।
वो तालियां बजाते रहे, हम देखते रहे।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, सबके लिए है वो।
पचास साल से यही होते रहा, पचास साल से यही होते रहा,
तालियां बजाना आपके लिए भी है। Budget is for you. Yes yes
हाँ,
पचास साल से यही होते रहा।
अरे तुम तो बोलने वाले पंद्रह साल भी वही बोलते रहो, सौ साल तक तुम बोलते रहो वही।
okay ji ji Kharge.